अब भी अभी जस्ट हम लोग लँज करके निकले नामी आइलेंड के लिए इधर हमारे पैकेज में फेरी राइड इंकलूड़ेड है बट दूसरा भी एक option है कि जीप लाइन से या जीप वायर बोलते है इधर उधर से छोड़ते यह उपर आप देख सकते तो उधर में भी जाके उपर से वह डिरेक्टली नदी क्रॉस करके नामी आइलेंड तक छोड़ देते बट वह हमारे इसमें नहीं है और उसका गुष त तो 37,000 वान प्राइज है तो हमने क्लुक से लिया था पैकेज तो उसमें यह नहीं है फेरी राइड है बट मोस्ट प्रोबैबली सब लोग फेरी राइड ही लेते क्यूंकि वह फेमस है या फिर बहुत सारे के ड्रामा या फिर कोरियन मुवीज मुवीज वगरे में भी वह यूज करते हैं या फिर वह मतलब सीन्स होते हैं तो वह लोग ज्यादा प्रिफर करते हैं बट यह भी एक आप्शन है तो अभी हम लोग उधर ही फेरी राइड के लिए जा रहे है तो नेक्स्ट हम गए थे नामी आइलेंड जो कि सोल से कुछ एकात गंटे की दूरी पर है यह आइलेंड क्रिसंट मून के शेप में है यहां आपको एक जेटी से जाना पड़ता है हमने क्लू कैप से यहां का टूर बुक किया था तो उसी में यह सब इंक्लूड़ड था अगर आप चाहें तो एक्स्ट्रा पे करके जिप लाइन से भी आ जा सकते हैं अभी नाम्याइलेंड पर पहुच गए बस दस मिनिट का ही फेरी था ज्यादा दूर नहीं था यह नाम्याइलेंड का इंट्रेंस और ज्यादा धिड़े आज नाम्याइलेंड एक बहुत ही कुपसूरत लोकेशन थी इस आइलेंड पर बहुत क्रीनेरी थी इंफाक्ट अलग अलग टैप के ट्रीस थे रेड येलो औरेंज हार कलर के ब्यूटिफुल लीज वाले ट्रीस यह बहुत फेमस स्पॉट है के ड्रामा शूट्स के लिए बट सबसे ज़्यादा फेमस यह है विंटर सुनाटा ड्रामा के लिए यह आप अराउंड 300 रुपीज देखे हाफ एन आवर के लिए साइक्लिंग भी कर सकते हैं कपल वाली साइकल्स भी मिलती है यहाप तो अगर आप हमारी तरह सिंगल नहीं है तो जरूर ट्राय करना यह जो मैं कड़ा हूं अभी वह कोरियन ड्रामा का फेमस लोकेशने विंटर सोनाटा नाम की मूई है वह जो गाइड थी तो उन्होंने बताया था कि मूवी काफी पूरानी है बट वह अभी भी पॉपिलर है इस पूरानी मूवी का भी शॉक रहता है किसी किसी को तो वैसे ही यहा है कि वह जहां से अभी वह तीन लड़की अगई वैसे ही वह साइकल पर गूंगते थे लड़का लड़की वही उसी टाइप का सीन है बट में भी हाइप या फिर आइलेंड पर है या ऐसे होई तो मालूम है बट यही है बाकि ऐसा कुछ खास नहीं है यहां पर एक सिस्की में यहां पर काड़ भी अपने आप ही करना पड़ता है यहां पर इंसर्ट करो और हो गया यहां एक क्यूट काफे में भी हम गए थे जहां हमने रिवर साइड बैट के आइस क्रीम भी खाई थी इतने लोग होते हुए भी काफ ही शान्ती थी यहां पर वेरी पीसफुल ओवरॉल एक बहुत बड़े से गार्डन जैसा फील आया था है यहां पर बीच बीच में चुटे चुटे जरने भी भी बह रहे थे उन पर क्यूट वोड़न ब्रिजेस भी बनाये हुए थे अगर आपको पिच्छ क्लिक करना पसंद है फिर तो आप बहु है । है वह इस था है अगल अंप है वह तो आपको अगया जास प्रहण स्थिद्ट पर गड़ें घ्री ठीट है वेट करना पड़ेगा था जलिस दसक्तार शायद बड़ेख तो आफर क्लिकिंग गजिलेन पिचर्स हम तर से बैठ गए जेटी में और आगे वापिस तो फाइनली हम लोग आपस आ गए यह यहां पर बस पार्किंग है सारे बस यहां पर रुपते और वह पीछे से एंट्री है डॉट 425 को आपस आ गए अभी बैक टू पिक अप पोईंट जहां से लिया था तो एसी थी इस पूरे दिन की टूर कि गिग्ट में पोईंट एंग पल शो में बसाना गए कि अभी एक और शॉप मिला है ऐसे क्रियेटिव चीजा उनके लिए फेमस है यहां पर यह सब कुछ हैंड मेड करके रखाई है जो मराठी में बोलते हैं लोकर यह उसका है वुलन का सब कुछ बैच हो अगयरा स्टिकर्स या फिर ऐसे लेटर्स भी है और यह बैंड रखें और यहां पर भी आप देखते हो कार्टून है मीनियन कि दर गया है मीनियन उसके बाद सुपर मैन यह स्पाइडर मैन अरो सब्सक्राइब लेटर्स है और भी बहुत कुछ है तो आप यहां पर चूच कर सकते हो और यह जो लेडी उसको दे सकते हो तो वह कस्टमाइज करके कीचेन या फिर ऐसा बेल्ट बना के देगे आपको यह भी एक पेम यानी दी मिलिटराइस्ट सोल टोर पे जिसका हाइलाइट होने वाला है नौर्थ कोरिया का बॉर्डर येस यू हूर्ड इट राइट हम नौर्थ कोरिया से सिफ बन सेवेंटी मीटर दूर थे हमारे गाइड ने काफी इंट्रेस्टिंग फैक्ट और स्टोरी सुनाई हमें तो जरू दिखेगा अगला वीडियो तब तक के लिए लाइक और शेयर दिस वीडियो और मेक्शर यू सब्सक्राइब तो दिस चानल बाइ